जिन लोगों ने मोदी सरकार में भ्रष्टाचार को उजागर किया था, मोदी सरकार ने उन्हीं का तबादला कर दिया। भ्रष्टाचार को लेकर इतना नकारात्मक संदेश मोदी जी, क्योंकि आप तो कहते थे ना कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, आप तो यह भी कहते थे कि आप भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हैं। बहुत शॉकिंग है दोस्तों, खबर क्या है मैं आपको बताता हूं। सीएजी, सीएजी जिसका मकसद है सरकारी योजनाओं में भ्रष्टाचार का उजागर करना, उसने मोदी सरकार के अंदर भ्रष्टाचार को उजागर किया था। वो योजनाएं क्या थी कुछ देर बाद उनमें से तीन अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। जाहिर सी बात है कांग्रेस इसे मुद्दा बना रही है। जाहिर सी बात है लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके उन दो वादों की याद दिला रहे हैं। मगर सबसे पहले ध्यान से सुनिएगा, यह पूरा मुद्दा क्या है आपके स्क्रीन पर। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी के तीन अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। इन अधिकारियों ने आयुष्मान भारत में मृत लोगों का इलाज और द्वारिका एक्सप्रेसवे में भ्रष्टाचार के मामले को किया था बेनकाब। सीएजी की रिपोर्ट संसद के मानसून सत्र में पेश की गई थी, जिसमें कई स्तरों पर आर्थिक अनियमितता और भ्रष्टाचार के मामले सामने आए थे। रिपोर्ट के बाद काफी हंगामा हुआ था। अब रिपोर्ट तैयार करने वाले तीन अधिकारियों पर गाज गिरी है, उनका तबादला कर दिया गया है। तबादले की जानकारी सामने आने के बाद विपक्षी गठबंधन इंडिया ने केंद्र सरकार की मोदी सरकार पर हमला बोला है। द्वारिका एक्सप्रेसवे, इसके अलावा जैसे मैंने बताया आयुष्मान भारत, अयोध्या रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट, इन तीन योजनाओं में जबरदस्त भ्रष्टाचार। आयुष्मान भारत में तो जो लोग मर चुके थे उनके नाम पर कमाई हो रही थी, जो न सिर्फ भ्रष्टाचार है दोस्तों बल्कि नैतिक तौर पर कितना शॉकिंग है। याद कीजिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा था, क्या कहा था याद है या भूल गए? प्रधानमंत्री, क्या आप भूल गए अपने इस वादे को? प्रधानमंत्री ने कहा था न खाऊंगा न खाने दूंगा। मुलायजा फरमाइए।
कौन कहता है भ्रष्टाचार करने की जरूरत होती है? भाइयों बहनों, मेरा मंत्र है, न खाता हूं न खाने दूंगा।
प्रधानमंत्री ने यह भी कहा था कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हूं। उन्होंने क्या कहा था कुछ देर बाद, मगर जाहिर सी बात है कांग्रेस ने इस पर तीखी प्रतिक्रिया अपनाई है। जयराम रमेश क्या कह रहे हैं दोस्तों आपके स्क्रीन पर।
कांग्रेस प्रवक्ता जयराम रमेश ने कहा है कि मोदी सरकार सच को छिपाने और डराने धमकाने के लिए माफिया की तरह काम करती है। यदि कोई उसके भ्रष्टाचार के तौर तरीकों को सामने लाता है तो या तो उन्हें धमकी दी जाती है या हटा दिया जाता है। उसके ताजा शिकार नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी के तीन अधिकारी हैं, जिन्होंने संसद के मॉनसून सत्र के दौरान पेश की गई एक रिपोर्ट में सरकारी योजनाओं में बड़े पैमाने पर घोटालों का खुलासा किया है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं दोस्तों, एक न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के आधार पर आपने न्यूज क्लिक पर निशाना साधा था, उसे देशद्रोही करार दे दिया था। हालांकि उस न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में कहीं पर भी चाइनीज पैसे का जिक्र नहीं था। मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, adani के किरदार को लेकर ढेरों रिपोर्ट्स आ गई हैं, ढेरों इंटरनेशनल रिपोर्ट्स आ गई हैं। हिंडनबर्ग रिपोर्ट के अलावा भी गार्डियन इस पर रिपोर्ट कर चुका है, कई अखबार इस पर रिपोर्ट कर चुके हैं। अब तक मोदी सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया। adani ग्रुप जो है इस मुद्दे पर लगातार गलत बयानी कर रही है। पहले वो कहते हैं कि उनके भाई से उनका कोई लेना देना नहीं है, विनोद adani शायद उनका नाम है, और फिर बाद में उस पूरे ऑपरेशन में उनका किरदार है। यही नहीं, दो विदेशी, एक सऊदी अरब का और एक चाइना का या शायद ताइवान का है, वो दोनों का किरदार सामने आता है कि किस तरह से नकली तरीके से adani के शेयरों को बढ़ाया जा रहा था, उनके दामों को बढ़ाया जा रहा था। और सेबी की निगाह में यह एक गुनाह है। और सबसे बड़ी बात, सेबी ने इसकी जांच की थी 2014 में जब मोदी सरकार आई थी और क्लीन चिट दे दी गई थी adani ग्रुप को। और सेबी के जो डायरेक्टर थे यूके सिन्हा, वो बाद में जाकर एनडीटीवी, जो कि अब adani के नियंत्रण में है, उसमें वो डायरेक्टर बन जाते हैं, निदेशक बन जाते हैं। ये तमाम चीजें बतौर दर्शक आपको समझ नहीं आती क्या, बताइए ना। यानी कि जो एजेंसी adani की जांच कर रही थी उस एजेंसी उन्होंने क्लीन चिट दे दिया, और उस एजेंसी का जो डायरेक्टर है यूके सिन्हा, वो फिर adani ग्रुप में निर्देशक या निदेशक बन जाता है। यह सवाल होने चाहिए ना, भ्रष्टाचार को लेकर ये मुद्दे उठाए जाने चाहिए या नहीं उठाए जाने चाहिए। और प्रधानमंत्री आपने क्या कहा था कि आप भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हैं। मुलायजा फरमाइए।
अगर उनकी घोटाले की गारंटी है तो मोदी की भी एक गारंटी है।
और मेरी गारंटी है, हर घोटालेबाज पर कार्रवाई की गारंटी।
मैं फिर आपसे पूछना चाहता हूं दोस्तों, ये तमाम जो वादे इरादे हैं, ये तो सब ढकोसला लग रहा है, ये सब तो परिकथा लग रही है ना, ये तो सब काल्पनिक कथाएं हैं, ये सब जो दावा है न खाऊंगा न खाने दूंगा। सीएजी ने भ्रष्टाचार का जो है एक्सपोजे किया और जिन तीन अधिकारियों की वो रिपोर्ट थी उनका तबादला आपने कर दिया। आपके जहन में सवाल होगा ये पूरा मुद्दा क्या है दोस्तों, तो एक एक शब्द पर गौर कीजिएगा जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। सीएजी रिपोर्ट में इंफ्रास्ट्रक्चर और सामाजिक योजनाओं में घोटाले को उजागर किया गया था। रिपोर्ट में द्वारका एक्सप्रेसवे में 1400% लागत बढ़ने और टेंडरिंग में धांधली सामने आई थी। साथ ही हाईवे परियोजनाओं में 3600 करोड़ रुपए की हेराफेरी, दोषपूर्ण बोली प्रक्रिया और भारतमाला योजना की लागत 60% बढ़ने की बात भी रिपोर्ट में थी। इतना ही नहीं, आयुष्मान भारत योजना के ऑडिट में मृत मरीजों के लाखों क्लेम्स और कम से कम साढ़े सात लाख लाभार्थी एक ही मोबाइल नंबर से जुड़े पाए गए। अब आयुष्मान भारत और द्वारका एक्सप्रेसवे घोटालों पर रिपोर्टिंग के प्रभारी सीएजी के तीन अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है, इसके बावजूद कि सीएजी को एक स्वतंत्र निकाय माना जाता है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। एक जमाना था जब कांग्रेस की सरकार थी, तब सीएजी के प्रमुख थे विनोद राय। इन्होंने 2G मामले में भ्रष्टाचार को उजागर किया था। कहां गया विनोद राय? जब सत्ता बदली तो भाजपा की गोद में जाकर बैठ गए। उस वक्त विनोद राय संसद में सीएजी की रिपोर्ट पेश होने के पहले पत्रकारों को लीक कर देते थे। पत्रकार उस मुद्दे पर कांग्रेस सरकार से सवाल करती थी, मगर उस मुद्दे को लेकर कोई भ्रष्टाचार सामने उभर कर नहीं आया। सबसे बड़ी बात, रॉबर्ट वाड्रा को लेकर, प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा के भ्रष्टाचार को लेकर भी कई बातें की गई थी। भारतीय जनता पार्टी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, दामाद नामा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, नौ साल गुजर गए, रॉबर्ट वाड्रा पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई? यह सवाल पूछा जाएगा ना। क्या पर्दे के पीछे कोई डील हो गई है? यह भी सवाल पूछा जाएगा। यह सवाल मैं आपसे रख रहा हूं भाई, अगर रॉबर्ट वाड्रा भ्रष्टाचारी है, अगर विनोद राय जो आज की तारीख में भाजपा की गोद में बैठे हुए हैं, उन्होंने 2G case में भ्रष्टाचार की बात की, उस वक्त कांग्रेस सरकार जो अधिकारी भ्रष्टाचार को उजागर करते थे उन पर इस तरह से निशाना नहीं साधती थी, क्योंकि देश उस वक्त एक लोकतंत्र था। अब क्या हो रहा है मुझे बताइए ना। सुप्रिया श्रीनेत ने, कांग्रेस की नेता सुप्रिया श्रीनेत ने यह बयान दिया है आपके स्क्रीन पर। Action, CAG report, Ayushman Bharat scheme में धांधली, रिएक्शन, घोटाले की जांच नहीं, मोदी सरकार ने सीएजी के उन तीन अधिकारियों का ट्रांसफर कर दिया है जिन्होंने घोटाले को उजागर किया था। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, जिन लोगों ने मोदी सरकार को वोट दिया था साल 2014 में, किस नारे पर दिया था? ढेर सारे नारे थे। बहुत हुआ नारी परिवार अब की बार मोदी सरकार, बहुत हुआ भ्रष्टाचार की मार अब की बार मोदी सरकार। अब क्या हो रहा है दोस्तों? अब तो यह हो रहा है कि भ्रष्टाचार की रिपोर्ट सामने ही नहीं आती। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, गोदी मीडिया में क्या डिबेट्स चल रहे हैं इस वक्त? गोदी मीडिया में क्या डिबेट्स चल रहे हैं? ये जो इतनी बड़ी खबर थी, इसकी चर्चा क्यों नहीं हो रही है? क्या भ्रष्टाचार को लेकर खबरों की चर्चा करना, उसका नाता आपके साथ नहीं है? क्योंकि जब कांग्रेस की सत्ता हुआ करती थी तो उस वक्त जो कमियां थी सरकार में, मेरे जैसे पत्रकार वो लगातार मुद्दे उठाते रहते थे, बार-बार मुद्दे उठाते रहते थे। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, अब वो मुद्दे क्यों नहीं उठाए जाते, जबकि सामने है भ्रष्टाचार ना? adani को, adani पर जिस तरह का रहमो करम है वो तो दिखाई दे रहा है, क्या उसकी चर्चा नहीं होनी चाहिए? adani पर भी ढेरों इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं, उसको लेकर क्या हो रहा है मुझे बताइए। एक भी रेड पड़ती है? आपका ED, Delhi police, income tax किस पर रेड मारती है बताइए? या तो वे विपक्ष के नेताओं पर रेड मारते हैं, या फिर विपक्ष के नेताओं को पैसा देने वाले जो बिजनेस हाउसेस हैं उन पर रेड मारते हैं। भाई भ्रष्टाचार को लेकर वन वे ट्रैफिक नहीं हो सकता, एक तरफा बात नहीं हो सकती। भ्रष्टाचार को लेकर पारदर्शिता होनी चाहिए और वो पारदर्शिता पूरी तरह से नदारद है, पूरी तरह से गायब है, जो कितनी बड़ी त्रासदी है। आप जो इस देश की जनता हैं, इन मुद्दों पर सवाल कीजिए, मुद्दे पर बने रहिए। खुद को जहरीले मुद्दों में उलझा कर रखना, इससे ना आपका फायदा होने वाला है ना आपके परिवार का। मगर एक जागरूक नागरिक होने के नाते आप सरकार से सवाल करेंगे तो आपको रात को अच्छी नींद आएगी। मगर अगर आप अपने मन के अंदर सांप्रदायिक मुद्दों को लेकर और विदेशी आतंकवादियों के पक्ष में प्रचार करके अगर आगे बढ़ेंगे तो इसका फायदा आपको नहीं होने वाला है। लगातार मन में एक जलन रहेगी, नींद भी नहीं आएगी, मगर अगर आप मुद्दों पर बने रहेंगे तो एक जागरूक नागरिक कहलाएंगे।
अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।